दर्शक साथियों, यहाँ पर मैंने मक्का को धूप में सुखा रहा हूँ और धूप में रख रहा हूँ। <clears throat> मक्का को हमने अच्छा बनाने के लिए कम से कम हमने मक्का को पाँच दिन सुखाना चाहिए। पाँच दिन तक सुखाना चाहिए। और तराई क्षेत्र में है तो आपको तीन दिन में भी हो सकता है। बहुत बहुत ज़्यादा गर्मी ठाउँ में है, ये पहाड़ी क्षेत्र है और इसलिए हमने ये जगह में, ये क्षेत्र में इसको हम पाँच छः दिन ऐसे करके मक्का को सुखाते हैं। इसको अब उधार के भी, इसको गेड़ा निकाल के भी और इसको दाना अलग करके भी इसको फिर हम दो दिन इसको सुखाएँगे और उसके बाद में हमने इसको एक भकारी में भंडारण करेंगे और ऐसे करने से मक्का बहुत अच्छा होता है। और आपने यहाँ पर देख रहे हो, ये जो मक्का है, ये मक्का आपको सेलेक्टिव हर्बिसाइड का प्रयोग करके लाउडीज कंपनी का, बायर कंपनी का लाउडीज औषधि प्रयोग करके एक बार भी इसको खन जोत नहीं करके हमने एक बार रोप लिया और उसके बाद में ये हो गया। इसमें हमने और कुछ भी मेहनत नहीं किया और ये बहुत अच्छा भी हो रहा है दर्शक साथियों। और हमने ऐसे ही करके मक्का के काम करते हैं। एक गांव में जो मक्का के काम हो रहा है उस वक्त में ये मैंने वीडियो ले रहा हूँ। और हमने एक जो ढूंगा होता है, स्टोन होता है और उसके ऊपर में हमने इसको सुखा रहे हैं। और मैं थोड़ा सा वीडियो फास्ट करके भी आपको दिखा रहा हूँ। कोई भी काम होता है और काम को हमने रिकॉर्ड भी करना चाहिए और हमने देखना हेरना भी चाहिए। ये बहुत पीछे जाके दुर्लभ हो सकता है क्योंकि बड़ा बड़ा मशीन का सिस्टम आ रहा है और इसलिए बोट में ही हमने फर्स्ट में ही ये काम सल्टा भी सकते हैं। अब ये पहाड़ी क्षेत्र में एक मानव आदमी ने ही एक प्रोसेस से काम करता है। और मक्का आपने भी लगाइए और मक्का खेती से बहुत फ़ायदा भी होगा और बहुत इजी भी है। अभी मक्का खेती लगाने के लिए उतना कठिन भी नहीं है क्योंकि हमने सेलेक्टिव हर्बिसाइड का प्रयोग करके मक्का खेती कर सकते हैं और इसलिए हमको बहुत मेहनत भी करना नहीं पड़ता है। इसलिए आपले आपने ये खेती करके बहुत आसारा आमदनी भी कर सकते हैं और खाने के लिए भी बहुत अच्छा होता है मक्का। अब ये बीज के लिए हम तैयार कर रहे हैं मनकामना थ्री सौ रुपया के जी हमको यहाँ से जाता है बीज के लिए। और नेपाल में भी अच्छा अच्छा बीज उत्पादन हो रहा है दर्शक साथियों। और मैंने आज आपको मक्का के काम कैसे होता है, कैसे आदमी ने काम करता है, ये वीडियो आपको दिखा दिया। लाइक सब्सक्राइब कमेंट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और आपको बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
और ऐसे ऐसे ज्ञान इस Logical Agro Gyan में मिलता है। बहुत सारा धन्यवाद।